गूद बॉर्निंग दियर स्टुदेंट्स, हाव रू आल, आई होप यू आल आर फाइन दियर स्टुदेंट्स, इन आवर लास्ट क्लास्स, वी लार्न चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर टू, माय फेमेली है ना, हमने हमारी जो पिछली क्लास्स थी, उसमें माय फेमेली नेम पड़े थे, तोड़े आइम गोईं टू टू टीज यू अ न्यू टॉपिक जो की है, पार्ट्स ओफ बॉडी, है ना, बॉडी पार्ट्स, हमारे बॉडी के कौन-कौन से अंग होते हैं और उनको कौन-कौन से नाम से जाना जाता है, तो प्लीज आल आफ यू टेक आउट यूर पिचल डिक्ष्णरी, ओके, बुक नेम है और आपको पेज नमबर ओपन करना है, शिक्स, टॉपिक है, पार्ट ओफ बॉडी, यस, फ्वास्ट है, देखो, यह क्या है, यह क्या है पित, नेक, स्टोमच, नोस, फिंगर्स, हैंड, आम, शोल्डर, चैस्ट, नी, है ना, इस तरह से यह क्या है, हमारा बॉडी, पार्ट, एक बार फिर से, हीर, तित, नेक, स्टोमच, नोस, फिंगर्स, हैंड्स, आम, शोल्डर, चैस्ट, एंड, नी, इस तरह से यह हमारा बॉडी को बनाते हैं, अब देखो, यहाँ पर आपके, कुछ कोशिन पूचे गए हैं, इसमें से आपको, टिक लगाना है, ओके, किस तरह से देखो, आई, फिर आपका, ब्लैंक छोड़ा गया है, with my eyes, तो हम eyes से क्या कर सकते हैं, तो see, see मींज देखना, तो देख सकते हैं, तो इस पर आपको right का निशा लगाना है, ठीके, फिर आखों से देख सकते हैं, फिर, I with my ear, अब कान से क्या कर सकते हैं, अब कान से सुन सकते हैं, तो here, okay, yes, next है, I with my tongue, tongue means, आपके जो जीव होती हैं, उसको, tongue, tongue से अपन क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज का taste ले सकते हैं, तो taste, फिर next है, I with my nose, अब nose से अपन क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज की smell ले सकते हैं, तो smell, फिर I with my hands, अपन हातों से क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज को touch कर सकते हैं, तो touch, फिर I with my legs, अब legs से अपन पैरों से क्या कर सकते हैं, जंप लगा सकते हैं, तो jump, और next last time, I with my fingers, अपन finger से क्या कर सकते हैं, फिंगर से write कर सकते हैं, लिख सकते हैं, तो इस तरह से आपको इन question के answer को अच्छे से learn करना हैं, कि हमारा body का हर part किस किस काम आता है, ओके dear students, तो आपको body parts का एक छोटा सा वीडियो बना कर, आपको send करना है मैं को, ओके, bye, take care